Hello friends, welcome to my channel super mom. Friends, आज हम बनाएँगे बैंगन और आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और थोड़ा डिफरेंट मसाले से हम बनाएँगे। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगता होगा तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल को। तो चलिए इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए हमने लिया है करीब 250 ग्राम करीब आलू और बैंगन। बैंगन इस तरह का लीजिएगा, जो कलौंजी वाले बैंगन होते हैं उस तरह से, और इस तरह से हम इसमें चीरा लगा देंगे। इससे क्या हुआ, ग्रेवी हमारे अंदर तक अच्छे से जाएगी। और हमने दो टमाटर कट कर लिया है, धनिया पत्ती और मसाला हम तैयार कर लेंगे। हमने काला सरसों यानी मस्टर्ड सीड और दस, आठ दस काली मिर्च और लहसुन हमने ले लिया है। इसका हम एक पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए हम पहले इसका एक पेस्ट बना लेते हैं। इससे सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए हमने पेस्ट बना लिया। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में इसे सरसों के तेल में ही हम बनाएँगे। ये सब्ज़ी सरसों के तेल में ही बहुत टेस्टी बनता है, इसलिए इसे आप सरसों के तेल में ही बनाएँ। तो तेल हम अच्छे से ले लेंगे क्योंकि हम ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मेथी दाना। इसी इसमें फ्लेवर इसका बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें मेथी दाना डालेंगे और फिर हम आलू और बैंगन को इनमें डालकर, ये इसका डंडी है जो आप इसे निकाल भी सकते हैं, लेकिन ये अच्छा लगता है, आपके ऊपर है। आप अगर इसे रखना चाहे तो रखें, नहीं तो कट करके इसको निकाल दें। तो चलिए हम अच्छे से इसे हम फ्राई कर लेते हैं पहले सारी सब्जियों को। फिर सारा आलू बैंगन दोनों एक ही साथ हम इसमें हम भून लेंगे अच्छे से। तीन से चार मिनट हम इसे अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा बैंगन का और आलू का कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। देखिए बैंगन करीब हमारा लगभग भून चुका है, आलू भी भून चुका है। अब इसमें हम सारे मसाले डालेंगे। तो हमने जो पेस्ट बनाया है सरसों और काली मिर्च और लहसुन का, पहले वो इसमें हम डालेंगे। देखिए भुन चुके हैं ये सारी सब्जियाँ, कलर चेंज हो गया है बैंगन का। तो उसमें हम डाल देंगे वो सब मसाला जो हमने पेस्ट बनाया था वो पहले डालेंगे इसमें। अब इसमें हम कुछ ड्राई मसाले भी डालेंगे। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। सब्जी सब्जी जितना है सब्जी के अकॉर्डिंग इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच हम धनिया पाउडर ले लेंगे और इसे अच्छे से हम भूनेंगे।
मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे। मसाले को अच्छे से भूनना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो फिर इस सब्ज़ी में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, मसाला कच्चा रह जाएगा तो इसमें टेस्ट इसका अच्छा नहीं आएगा। इसलिए मसाले को हम अच्छी तरह से तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए मसाले हमारे भुन चुके हैं। अभी थोड़ा सा और हमें भूनना है, लेकिन इसी स्टेज पे हम टमाटर डाल देंगे और उसके साथ मसाले को और कुछ देर भूनेंगे। तो इसमें हम अब टमाटर डाल देंगे और फिर सब्जी में, सब्जी के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक भी डाल देंगे। टमाटर हमारे गल भी जाएँगे और मसाले अच्छे से भुन भी जाएँगे। तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे हम, क्योंकि हमको ग्रेवी रखना है तो इसलिए नमक थोड़ा हम ज़्यादा डाल रहे हैं, इसलिए कि इसमें ग्रेवी ज़्यादा हम रखेंगे। अगर आप चाहें तो इसे सूखी सब्ज़ी बना सकते हैं, इसे मीडियम फ्लेम पे ही भूनकर बिना पानी डाले इसकी सूखी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा ढककर दो से तीन मिनट टमाटर गलने तक इसे और हम भून लेंगे अच्छे से। तो दो से तीन मिनट हो गया, देखिए टमाटर गल गया, तेल भी हमारा सेपरेट होने लगा है। तो इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। देखिए मसाला बिल्कुल हमारा भुन चुका है, टमाटर बिल्कुल पक चुका है। अब इस स्टेज पे हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आपको जितना ग्रेवी रखना है उसके अकॉर्डिंग ही आप पानी डालेंगे, जितना आपको रखना हो। तो मैं ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा रखूँगी, इसलिए ज़्यादा पानी थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। और इसे ढककर अच्छे से हम सब्जी को अच्छे से पकने देंगे। तीन से चार मिनट अच्छे से हमारा सब्जी पकेगा। तो देखिए सब्जी हमारा थोड़ा सा और हम ग्रेवी को सुखाएँगे। आलू हमारा पक चुका है। इस पे हम धनिया पत्ती डाल देंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और गैस को गैस को फ्लेम को हम बंद कर देंगे। चलिए इसे सर्व करते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, प्लीज़ इसे बनाइएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी है। इस पर थोड़ा सा ऊपर से हम धनिया पत्ती डाल देंगे। देखिए सब्ज़ी हमारा बनके रेडी है। बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो फ्रेंड्स अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर मिलेंगे एक अच्छे से इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.